तो हम इस बात को अच्छी तरीके से समझते हैं कि इस चैप्टर का कंक्लूजन क्या है। कंक्लूजन ये है कि जितने भी ऑर्गेनिजम्स होते हैं ना, वो सब किसके बने होते हैं? सेल्स के ही बने होते हैं। फिर वो ऑर्गेनिज्म चाहे छोटा हो या लंबा हो, मोटा हो या पतला हो, सभी किसके बने होते हैं? सेल्स के ही बने होते हैं। जैसे कि मैं हूँ, मैं क्या हूँ? एक लिविंग ऑर्गेनिज्म हूँ। मैं भी किससे बनी हूँ? बहुत सारे सेल्स की बनी हूँ। हमारे जो पड़ोसी हैं, उनके भी जो पड़ोसी हैं, सब किससे बने हुए हैं? सेल्स के बने हुए हैं। मेरे घर में जो मेरा पेट डॉग है, वो किसके बना हुआ है? वो भी सेल्स का बना हुआ है। सामने जो पेड़ों पे चिड़-, चिड़िया बैठी रहती हैं, वो किसकी बनी है? वो भी सेल्स की बनी है। जो छोटे-छोटे पौधे होते हैं, जो बड़े-बड़े पेड़ होते हैं, ट्रीज होते हैं, वो किसके बने हैं? वो सभी हम बोलते हैं कि सेल्स के बने होते हैं। पेड़ से हमें याद आया मशरूम। मशरूम क्या है? एक फंगस है, वो किससे बना है? सेल का बना हुआ है। अ, फंगस का ही भाई ईस्ट, वो किससे बना है? वो भी हम बोलते हैं कि सेल से ही बना है। इसके अलावा जो, अ, बैक्टीरियाज होते हैं, वो भी किसके बने होते हैं? सेल के ही बने होते हैं। यानी कि कुल मिलाकर के जितने भी आपको ऑर्गेनिजम्स दिखाई दे रहे हैं, वो किसके बने हुए हैं? सेल्स के बने हुए हैं। इसको हम कैसे समझ सकते हैं? हम सभी ने क्या देखी है? दीवार देखी है। मूवी की बात नहीं हो रही है यहाँ पे, असली की वॉल की मैं यहाँ पे बात कर रही हूँ, ठीक है। अब ये वॉल बनती कैसे है? ईंटों को जोड़ करके क्या बनाया जाता है? दीवार बनाई जाती है, वॉल बनाई जाती है। तो अगर मैं आपसे बोलूँ कि भाई आपको एक वॉल बनानी है, लेकिन उसके लिए मैं आपको ब्रिक्स नहीं दूंगी, मैं आपको ईंटें नहीं दूंगी, तो क्या आप दीवार बना सकते हो? नहीं बना सकते। तो हम बोल सकते हैं कि अगर ब्रिक्स नहीं है तो उससे हम वॉल या वॉल हम बना ही नहीं सकते हैं। तो हमारे वॉल की जो स्ट्रक्चरल यूनिट है वो क्या है? ब्रिक्स है। स्ट्रक्चरल यूनिट का मतलब क्या होता है? जिन चीज़ों से आ, कोई ऑब्जेक्ट बना है। तो हमारी दीवार, हमारी वॉल किससे बनी है? ब्रिक से बनी हुई है ना। तो ब्रिक क्या हो जाएगी? उसकी स्ट्रक्चरल यूनिट हो जाएगी और उसके बिना दीवार नहीं बन सकती है। सिमिलरली आप किसी भी ऑर्गेनिज्म की बॉडी ले लो, आप चाहे खुद को रख लो यानी कि ह्यूमन बीइंग को रख लो, या किसी दूसरे जानवर को रख लो, या कोई पेड़ रख लो, या कोई पौधा रख लो, सभी किसके बने होते हैं? सेल्स के बने होते हैं। तो लिविंग ऑर्गेनिज्म की जो बॉडी है उसकी स्ट्रक्चरल यूनिट क्या होती है? उसकी यूनिट हम बोलते हैं कि सेल होती है। अगर सेल नहीं तो कुछ भी नहीं। जैसे कि बहुत सारी ब्रिक्स मिलके क्या बनाती हैं? दीवार बनाती हैं, वैसे ही बहुत सारी सेल्स मिलके क्या बनाते हैं? ऑर्गेनिज्म की बॉडी बनाते हैं, ठीक है। इसीलिए सेल को ये तीन नाम दिए जाते हैं, बिल्डिंग ब्लॉक्स ऑफ लाइफ, ठीक है। ये लाइफ को क्या करते हैं? बनाते हैं, तो इसलिए इनको हम कहते हैं बिल्डिंग ब्लॉक्स ऑफ लाइफ। फिर इसके बाद में the fundamental unit of life, इस पूरा का पूरा जो हम चैप्टर पढ़ रहे हैं वो इसी नाम पर तो बेस्ड है। The fundamental unit of life कौन है? सेल है। फिर इसके बाद में स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट ऑफ लाइफ, ठीक है। ये तीन इंपॉर्टेंट नाम किसको दिए गए हैं? सेल को दिए गए हैं, क्योंकि सेल है तो जान है, तो हम बोलते हैं कि लाइफ है। Cell नहीं तो कुछ भी नहीं। कई सारे सेल्स मिलकर क्या बनाते हैं, एक ऑर्गेनिज्म की बॉडी को बना देते हैं, एक ऑर्गेनिज्म को बना देते हैं। कुछ ऑर्गेनिजम्स तो ऐसे होते हैं जो कि केवल एक Cell के ही बने होते हैं, उनको हम क्या कहते हैं, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स कहते हैं। उनके बारे में भी अभी हम बात करेंगे, ठीक है। अब देखो, जैसे कि मैंने आपसे बोला कि हम सब किसके बने हैं, सेल्स के बने हैं, तो उस हिसाब से तो जितने भी ऑर्गेनिजम्स हैं सबको एक जैसा दिखना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल इसको भी हम समझते हैं, हमारे पास क्या है, दो दीवार हैं, एक ये रही वॉल और ये रही दूसरी वॉल। क्या ये दोनों ही वॉल्स एक जैसी दिखती हैं? बिल्कुल भी नहीं। देख के बताओ ना, दिखती है क्या? नहीं दिखती। क्यों नहीं दिखती भाई? कहने को तो ये भी एक दीवार है, ये भी एक दीवार है, तो फिर ये दोनों एक जैसी क्यों नहीं दिखाई दे रही हैं? इसलिए दिखाई नहीं दे रही हैं क्योंकि इनको बनाने वाली जो ब्रिक्स हैं, जो ईंटें हैं, वो आपस में अलग अलग हैं। ये वाली जो ईंटें हैं ये कुछ ब्राउन कलर की हैं, है ना, और थोड़ी सी लंबी लंबी सी है, रेक्टेंगल शेप की हैं। ये वाली जो ब्रिक्स हैं ये कैसी है, सीमेंट लाइक इनका टेक्सचर है और सीमेंट जैसा ही इनका कलर है और इनका शेप भी कैसा है, इन वाली ईंटों से अलग है, बड़ा है। तो क्योंकि दीवारों को बनाने वाली जो ब्रिक्स हैं वो आपस में अलग अलग हैं, इसीलिए दोनों वॉल्स भी कैसी हैं, अलग अलग हैं। सिमिलरली अगर मैं बात करूं किसकी, लिविंग ऑर्गेनिजम्स की। सपोज यहाँ पे मैं एग्जांपल लेती हूँ दो लिविंग ऑर्गेनिज्म का, एक तो मैं अपने आप को एग्जांपल ले लेती हूँ और दूसरा मैं एग्जांपल लेती हूँ एक चिड़िया का, ठीक है। मैं भी एक लिविंग ऑर्गेनिज्म, ये भी एक लिविंग ऑर्गेनिज्म, मैं भी किसकी बनी हूँ, सेल्स की, ये भी किसकी बनी है, सेल्स की। तो क्या हम दोनों बहनें दिखाई देते हैं? नहीं। ऐसा क्यों? मैं इसकी जैसी दिखाई नहीं देती और ना ही ये मेरे जैसी दिखाई देती है। होना क्या चाहिए था, हम दोनों को एक जैसा दिखना चाहिए था। क्यों? क्योंकि मैं भी सेल्स की बनी, वो भी सेल्स की बनी। हम दोनों अलग अलग क्यों हैं? क्योंकि हम दोनों को बनाने वाले जो सेल्स हैं वो अलग अलग हैं। माना हम दोनों सेल्स के बने हुए हैं, लेकिन हम जिन सेल्स के बने हैं वो अलग अलग हैं, इसलिए वो अपने जैसी दिखती है, मैं अपने जैसी दिखती हूँ। ठीक है, इतना समझ में आया? चलो अब इसके बाद में सबसे पहले तो सवाल ये है कि Cell की डिस्कवरी किसने करी थी, Cell का कंसेप्ट लेकर के कौन आया था? तो रॉबर्ट हुक लेकर के आए थे इन 1665। कैसे पता चला था इनको कि Cell नाम की भी कोई चीज़ होती है? तो उन्होंने क्या किया था, कॉर्क की एक स्लाइस को एक माइक्रोस्कोप के नीचे रख करके देखा था, ठीक है ना। कॉर्क क्या होता है, आप सभी ने एक ट्री का नाम सुना होगा, उसको हम कहते हैं ओक ट्री, ठीक है, उसको हम क्या कहते हैं, ओक ट्री कहते हैं। उसकी जो बार्क होती है, हिंदी में बार्क को शायद छाल कहते हैं, तो ओक ट्री की जो बार्क है, जो छाल है, उससे निकलने वाला एक डेड सब्सटेंस है कौन, कॉर्क, ठीक है। तो बेसिकली कॉर्क क्या होता है, कॉर्क हम बोलते हैं कि एक डेड सब्सटेंस होता है। कहाँ से मिलता है? तो ओक ट्री की बार्क से मिलता है। तो इसी कॉर्क यानी कि डेड सब्सटेंस की एक स्लाइस को रॉबर्ट हुक ने 1665 में सेल्फ डिजाइंड माइक्रोस्कोप के नीचे रख करके एनालाइज किया। जब उन्होंने उस कॉर्क की स्लाइस को माइक्रोस्कोप के नीचे रखा तो उनको बहुत ही you know amazing सी चीज़ें दिखाई दी। उनने बोला कि भाई इस कॉर्क की स्लाइस में ना इसके अंदर मुझे बहुत सारे रूम्स दिखाई दे रहे हैं, बहुत सारे कंपार्टमेंट्स दिखाई दे रहे हैं। कैसे रूम? तो मधुमक्खी का जो छत्ता होता है ना, मधुमक्खी के छत्ते में, बीहाइव में हम बोलते हैं कि हेक्सागोनल शेप के क्या प्रेजेंट होते हैं, कंपार्टमेंट्स या रूम्स प्रेजेंट होते हैं। तो कुछ ऐसे ही कंपार्टमेंट्स और रूम्स कहाँ दिखाई दिए? कॉर्क की स्लाइस में दिखाई दिए। कब दिखाई दिए? जब रॉबर्ट हुक ने उस कॉर्क की स्लाइस को सेल्फ इन्वेंटेड माइक्रोस्कोप के नीचे रख करके देखा। ठीक है, और ये रूम्स कैसे थे? ये रूम्स बिल्कुल खाली थे। ठीक है, तो आप बोल सकते हो कि इन एम्प्टी स्पेसेस को, एम्प्टी एम्प्टी कंपार्टमेंट्स को या वैकेंट रूम्स को क्या नाम दिया गया? सेल्स नाम दिया गया। तो हर एक कंपार्टमेंट को क्या बोला गया? सेल। और क्योंकि बहुत सारे कंपार्टमेंट्स थे तो सबको मिलाकर क्या बोल दिया? सेल्स नाम दे दिया। ठीक है, तो डिस्कवरी आपको पता होनी चाहिए कि सेल की डिस्कवरी किसने करी। अब दो तीन चीज़ें और हैं जिनकी डिस्कवरी हुई थी और उनकी डिस्कवरीज के बारे में किसने करी है, एटलीस्ट आपको वो पता होना चाहिए। तो फिर इसके बाद में कौन आए? रॉबर्ट हुक के बाद आए कौन? एंटोन वॉन लीवेनहॉक। ठीक है, अब क्या हुआ ना, देखो जैसे कि मैंने आपको बताया कि कॉर्क क्या है, एक डेड सब्सटेंस है। तो रॉबर्ट हुक सेल का कंसेप्ट लेकर के तो आए, बहुत अच्छी बात थी, लेकिन उन्होंने डेड सेल्स को ऑब्जर्व किया था, क्योंकि कॉर्क क्या है, डेड है, तो उसको जो सेल्स बनाते हैं वो भी कैसे होते हैं, डेड होते हैं। इसीलिए तो जो उनको कंपार्टमेंट्स दिखाई दिए थे, जो रूम्स दिखाई दिए थे, वो कैसे थे, खाली थे, एम्प्टी थे, वैकेंट थे। क्योंकि सेल आप बोल सकते हो कि वो डेड थे तो उनके अंदर कुछ था ही नहीं, इसीलिए वो कंपार्टमेंट्स कैसे दिखाई दे रहे थे, खाली दिखाई दे रहे थे। सेल के अंदर कुछ था ही नहीं ना, तो खाली तो दिखाई देगा ही वो, कंपार्टमेंट्स तो खाली दिखाई देंगे ही। फिर इसके बाद में उन्हीं के एक दोस्त आए जिनका नाम था एंटोन वॉन लीवेनहुक। उन्होंने क्या किया, उन्होंने वो एक बेटर क्वालिटी का माइक्रोस्कोप लेकर के आए, अच्छी क्वालिटी का, और उसके नीचे वो पॉन्ड का पानी लेकर के आए, तालाब का पानी लेकर के आए, और उस तालाब के पानी को उन्होंने अच्छे वाले माइक्रोस्कोप के नीचे रख करके देखा। तो उन्होंने बताया कि भाई मैंने तो इस बार लिविंग सेल को जो है ना ऑब्जर्व किया है। जो हमारे भैया थे, हमारे जो दोस्त थे रॉबर्ट हुक, उन्होंने तो डेड सेल को ऑब्जर्व किया था, लेकिन मैंने क्या किया है लीवेनहुक ने, मैंने तो जो है ना एक लिविंग सेल को देखा है। कौन लिविंग सेल? लोगों ने उनसे पूछा तो उन्होंने बोला कि मैंने तो बैक्टीरिया को देखा है। तो लोगों ने बोला कि यार तुमने देखा भी तो किसको, बैक्टीरिया को, कुछ अच्छा ही देख लेते। तो उन्होंने बोला कोई बात नहीं, मैंने तो आरबीसीज भी देखी है और मैंने तो ह्यूमन स्पर्म सेल भी देखा है। तो कुल मिलाकर के लिविंग सेल को सबसे पहले ऑब्जर्व करने का क्रेडिट किसको जाता है, एंटोन वॉन लीवेनहुक को जाता है। ठीक है, कंसेप्ट कौन लेकर के आया था सेल का, रॉबर्ट हुक लेकर के आए थे। कब, 1665 में। ठीक है, फिर इसके बाद में एक सेल थ्योरी आई। ठीक है ना, सेल थ्योरी को देने वाले कौन थे, श्वैन और शील्डन नाम के दो बायोलॉजिस्ट थे। ठीक है, आ, सबसे पहले तो हम बोलते हैं कि जैसे कि मैंने आपको अभी अभी बताया कि मैं भी एक लिविंग ऑर्गेनिज्म हूँ, एक बर्ड भी क्या है, लिविंग ऑर्गेनिज्म है, लेकिन हम दोनों एक जैसे दिखाई क्यों नहीं दे रहे हैं? क्योंकि हमको बनाने वाले जो सेल्स हैं वो कैसे हैं, अलग अलग हैं। तो सेल थ्योरी में दो जो बायोलॉजिस्ट थे, शील्डन और श्वैन, उन्होंने भी सेम बात बोली कि भाई जो प्लांट्स हैं वो प्लांट सेल्स के बने हैं, जो एनिमल सेल्स हैं वो किसके बने हुए हैं, एनिमल सेल्स के बने हैं। इसीलिए जानवर और पेड़ पौधे एक जैसे दिखाई नहीं देते। माना वो सब कैसे बने हैं, सेल्स के बने हैं, लेकिन प्लांट बने हैं प्लांट सेल्स के, एनिमल बने हैं एनिमल सेल्स के, इसीलिए प्लांट और एनिमल्स क्या होते हैं, आपस में अलग अलग दिखाई देते हैं, एक जैसे दिखाई नहीं देते हैं। साथ ही साथ उन्होंने ये भी बताया कि भाई प्लांट सेल जो होती है ना, उसके ऊपर एक सेल वॉल प्रेजेंट होती है जो कि एनिमल सेल में नहीं होती है। तो ये सारी बातें कहाँ करी गई, ये सारी बातें करी गई सेल थ्योरी के अंदर। किसने दी थी, शील्डन और श्वैन ने दी थी, ठीक है। फिर इसके बाद में रॉबर्ट ब्राउन आए, उनने न्यूक्लियस के बारे में बताया कि भाई सेल के अंदर न्यूक्लियस भी होता है। फिर आए परकिंजी, परकिंजी ने बोला कि चलो मान लिया कि भाई सेल है, प्लांट सेल है, एनिमल सेल है, ठीक है ना, प्लांट सेल के पास सेल वॉल है, एनिमल सेल के पास सेल वॉल नहीं है। रॉबर्ट ब्राउन की भी हमने मान ली कि सेल के अंदर क्या होता है, न्यूक्लियस होता है। लेकिन परकिंजी भाई ने ये बोला कि भाई सेल के अंदर जो है ना कुछ भरा होता है, कुछ मटेरियल भरा होता है, और इसी मटेरियल को उन्होंने नाम दिया क्या, प्रोटोप्लाज्म। तो प्रोटोप्लाज्म की डिस्कवरी का क्रेडिट किसको जाता है, परकिंजी को जाता है। Is that clear? चलो फिर इसके बाद में हम बोलते हैं कि इतनी सारी चीज़ें पता चल गई थी लोगों को सेल के बारे में, है ना। जैसे ही रॉबर्ट हुक कंसेप्ट लेकर के आए सेल का, तो सभी बायोलॉजिस्ट जो है ना इस जुगाड़ में लग, लग गए कि आखिर सेल का स्ट्रक्चर होता कैसे है। किसी ने बोला कि उसमें प्रोटोप्लाज्म है, किसी ने बोला कि उसके अंदर न्यूक्लियस है, किसी ने बोला कि उसके अंदर सेल वॉल है, किसी ने बोला नहीं है। लेकिन लोगों को ये समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर ये जो सेल है ना ये आ कहाँ से रहे हैं। माना सेल का जो भी शेप है, जो भी स्ट्रक्चर है वो सब सही है, लेकिन आखिर ये सेल आ कहाँ से रहे हैं। जैसे कि हम सबको पता है कि जब भी रिप्रोडक्शन की प्रोसेस होती है तो एक होता है मेल और एक होती है फीमेल। फीमेल मेल की बॉडी से क्या निकल के आता है, एक स्पर्म निकल करके आता है। फीमेल की बॉडी से क्या आता है, एक एग, या हम बोल सकते हैं कि एक ओवम निकल करके आता है। जब एग और स्पर्म का फ्यूजन होता है तो क्या बन जाता है, जाइगोट बन जाता है, ठीक है। अब सवाल ये है कि ये जो जाइगोट बना है इसी से क्या होगा, एक नया ऑर्गेनिज्म डेवलप होगा, ग्रो होगा। लेकिन सवाल ये है कि ये जो जाइगोट है इससे नया ऑर्गेनिज्म कैसे डेवलप होगा। तो फिर इसके बाद में रुडोल्फ वर्काउ आए। कब आए, 1855 में आए। उन्होंने बोला कि भैया जो नए सेल्स हैं ना वो आसमान से नहीं टपकते हैं, ना ही ज़मीन से उगते हैं। नए सेल्स कहाँ से बनते हैं, प्री एग्जिस्टिंग सेल से बनते हैं, यानी कि उन सेल से बनते हैं जो कि ऑलरेडी नेचर में एग्जिस्ट करते हैं। कैसे? जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे बताया कि जब भी रिप्रोडक्शन की प्रोसेस होती है तो मेल की बॉडी से आता है स्पर्म, फीमेल की बॉडी से आता है एग या ओवम, दोनों का जब फ्यूजन होता है तो क्या बन जाता है, जाइगोट बन जाता है और इसी जाइगोट से क्या होता है, एक नया ऑर्गेनिज्म डेवलप होता है। तो सवाल यह है कि नया ऑर्गेनिज्म डेवलप कैसे हो रहा है? तो ये जो जाइगोट बना है ये भी क्या है, एक सेल ही तो है, और ये सेल क्या करता है, खुद को डिवाइड करता जाता है। एक बार डिवाइड किया तो दो नए सेल बन गए, दो बार डिवाइड किया तो और दो चार नए सेल बन गए। तो इस तरीके से जो प्री एग्जिस्टिंग सेल है, जो ऑलरेडी एग्जिस्ट करते हैं सेल, वही खुद में क्या करते जाते हैं, डिवाइड करते जाते हैं, करते जाते हैं, करते जाते हैं, और जिससे क्या होता है, नए नए सेल्स फॉर्म होते जाते हैं। नए नए सेल्स फॉर्म होते जाएंगे, होते जाएंगे, और अल्टीमेटली क्या होगा, एक लिविंग ऑर्गेनिज्म तैयार हो जाएगा, एक लिविंग ऑर्गेनिज्म की बॉडी तैयार हो जाएगी। इतना क्लियर है आप सभी को? ये किसने बताया था? ये बताया था रुडोल्फ वर्काउ ने। क्या बोला था? Cells arise from pre existing cells, आसमान से नहीं टपकते हैं, जमीन से नहीं उगते हैं नए सेल। ठीक है।